सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम NCERT mathematics class 9th की बात करें तो फिलहाल Exercise3.3 का स्टडी करने वाले हैं। क्योंकि बेसिकली बात करते हैं तो ऑलरेडी हमने Exercise3.1, 3.2 एंड Introduction का भी स्टडी कर चुका है। यदि वीडियो को नहीं देखें तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, जाकर वीडियो को देख लीजिएगा। लेकिन आज की इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं प्रश्नावली 3.3 का। और ये जो चैप्टर है इसको हमने स्टार्ट किया था निर्देशांक ज्यामिति, जिसको कहते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। ठीक है, तो देखेंगे ये चैप्टर है निर्देशांक ज्यामिति, जिसको कहते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। और इसके जो फादर हैं वो रेनी देकार्ते होते हैं। ये चैप्टर नंबर 3 है और इसमें हम लोग स्टडी करने वाले हैं प्रश्नावली 3.3 का, जो कि लास्ट एक्सरसाइज पुटअप होने वाला है इस चैप्टर का। और बेसिकली बात करते हैं इस चैप्टर में टोटल सिर्फ दो ही क्वेश्चन पुटअप होने वाले हैं। और यदि आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो चैप्टर था निर्देशांक ज्यामिति, तो यदि 3.1 की बात करें या फिर 3.2 की बात करें या फिर 3.3 की बात करें तो ये तीनों चैप्टर काफ़ी छोटा है। क्यों? क्योंकि सिर्फ इसमें दो ही क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन मैक्सिमम पुटअप हुए हैं, तो इसलिए काफ़ी छोटा था और काफ़ी जल्दी हमने इसको फिनिश भी कर लिया है। तो चलिए फटाफट इसको फिनिश करते हैं। तो देखेंगे बेसिकली आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं बेसिकली इस दो क्वेश्चन का, question number 1, question number 2, और ये है प्रश्नावली 3.3। तो आइए फर्स्ट ऑफ ऑल पहला क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं। तो पहला हम कह रहा है कि किस चतुर्थांश में या किस अक्ष पर बिंदु minus two four three minus one minus one zero और वन टू और माइनस थ्री माइनस फाइव स्थित हैं। कह रहा है कि कार्तीय तल पर इनका स्थान निर्धारण करके अपने उत्तर सत्यापित कीजिए। अब कार्तीय तल क्या होता है? तो बेसिकली आपको एक ग्राफ वाली कॉपी मिल जाती है, आप उसको परचेस कर, कर लेना या फिर खरीद लेना, या फिर बेसिकली आप ए फोर साइज जो पेपर होता है उसको भी आप with the scale, with the help of scale, scale की मदद से आप इसको ऐसे पाई खींच करके आप ऐसे बना सकते हैं। तो हमने एक कार्तीय तल बना लिया, एक्स एक्स डैश और वाई वाई डैश, और ये दोनों जिस एक दूसरे को जहाँ पे मिलते हैं इसको कहते हैं जीरो, इसको कहते हैं मूल बिंदु। और इसमें क्वेश्चन क्या पुटअप हो रहा है, पहला हम कह रहा है कि माइनस टू फोर, तो माइनस टू है तो किसमें आएगा, इधर आ जाएगा, क्योंकि जो ये माइनस टू और फोर बता रहा है बेसिकली आप ध्यान से समझेंगे तो माइनस टू क्या बताता है एक्स अक्ष को, और फोर क्या बताता है वाई अक्ष को। ऐसे यदि हम वन टू की बात करते हैं, वन और टू का, तो वन क्या बताता है एक्स अक्ष और टू क्या बताता है वाई अक्ष। तो बेसिकली यही चीज़ आपको समझना होता है। ओके, तो कह रहा कि पहला में माइनस टू फोर, तो ये रहा माइनस टू और फोर ऊपर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, द्वितीय चतुर्थांश में स्थित है, या फिर इसको कहते हैं सेकेंड क्वाड्रेंट में स्थित है। सेकेंड में क्या कह रहा है थ्री माइनस वन, तो थ्री है तो बेसिकली थ्री कहाँ पे आ सकता है, थ्री इधर आएगा और माइनस वन के लिए नीचे आएगा, तो एक इस क्वाड्रेंट में होगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, तो इसको लिखेंगे थ्री माइनस वन चतुर्थ चतुर्थांश में स्थित है।
एंड ऐसी बात करते हैं माइनस वन जीरो, तो माइनस वन कहाँ पे जाएगा या फिर इधर आ सकता है। तो जब आप ऐसे समझ लो कि जब माइनस वन है और कॉमा क्या है जीरो है, तो एक्स अक्ष का निर्देशांक क्या है माइनस वन, लेकिन वाई अक्ष का निर्देशांक क्या है जीरो, मतलब ये मिडिल पॉइंट पे है, मूल बिंदु पे है, तो एक इस चतुर्थांश में स्थित होगा। तो इसको कह सकते हैं कि माइनस वन जीरो एक्स अक्ष पर स्थित है। ऐसी बात करते हैं वन और टू, तो ये रहा वन और टू, तो वन और टू कहाँ पे स्थित होगा, ये रहा एक्स अक्ष का सबसे पहले लिखते हैं तो वन और टू यहाँ पर आएगा, तो ये प्रथम चतुर्थांश में स्थित है। ऐसी लास्ट में बात करते हैं माइनस थ्री माइनस फाइव, तो जब दोनों ही माइनस होता है तो आता है थर्ड क्वाड्रेंट में, तो इसलिए कह सकते हैं कि माइनस थ्री माइनस फाइव तृतीय चतुर्थांश में स्थित है। और यही इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा या फिर सॉल्यूशन हो जाएगा, वाट एवर। आप वीडियो को पॉज करके अथवा स्क्रीनशॉट ले करके आप इसको नोट कर सकते हो। ओके, तो ऐसे ही आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। And question number second put up होता है, कह रहा है कि अक्षों पर दूरी का उपयुक्त एकक लेकर नीचे सारणी में दिए गए बिंदुओं को तल पर आलेखित कीजिए। अब यहाँ पे x दिया है, y दिया है और इनके पॉइंट एक एक करके दिया हुआ है। ओके, तो फर्स्ट में बात करते हैं माइनस टू और एट, तो माइनस टू एट को रिप्रेजेंट करना तो इसको मान लेते हैं point A minus two eight. अब माइनस टू किस में आएगा, माइनस टू सेकेंड क्वाड्रेंट में आएगा और एट ऊपर जाएगा, तो ये रहा माइनस वन माइनस टू, तो माइनस टू यहाँ पे आ गया और एट यहाँ पे आ गया, तो इस पॉइंट को हम लिख सकते हैं minus two comma eight. Okay, तो ये हो गया। ऐसे सेकंड में कह रहा है कि माइनस वन सेवन, तो माइनस वन सेवन को हम मान लेते हैं पॉइंट बी, जैसा कि यहाँ पे माना भी गया पॉइंट बी, तो माइनस वन के लिए इधर आएंगे और सेवन है तो बेसिकली ऊपर ही आएगा, तो ये हो जाएगा माइनस वन और सेवन। ओके, ऐसी बात करते हैं जीरो माइनस एक दशमलव दो पाँच, तो बेसिकली जीरो मतलब एक्स अक्ष पे से मतलब बढ़ेगा नहीं तो जीरो हो जाएगा, और माइनस एक दशमलव दो पाँच कहाँ पे आएगा, तो ये आपका यहाँ पे आ जाएगा माइनस एक दशमलव दो पाँच, तो ये बेसिकली यहाँ पे स्थित हो जाएगा, यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देंगे इसको वाई अक्ष पे। ओके, एंड ऐसी कह रहा कि वन और थ्री, तो बेसिकली वन थ्री की बात करते हैं तो देख रहे हैं कि दोनों प्लस प्लस है, तो वन यहाँ से आ जाएगा और थ्री ऊपर आ जाएगा, तो ये जो पॉइंट है इसको कह सकते हैं वन थ्री। एंड लास्ट में कह रहा कि थ्री माइनस वन, तो थ्री कहाँ पे है, थ्री देख रहे हैं ना प्लस है, तो थ्री बेसिकली यहाँ पे आ जाएगा और माइनस वन नीचे आ जाएगा, तो पॉइंट ई को हम मान लेंगे थ्री माइनस वन, और इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा या फिर सॉल्यूशन हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल था, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस चैप्टर में बेसिकली हम लोग क्या-क्या पढ़े हैं। मतलब ये जो चैप्टर निर्देशांक ज्यामिति कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, इस चैप्टर में बेसिकली हम लोग क्या-क्या पढ़े हैं। आइए फर्स्ट ऑफ ऑल उसका स्टडी करते हैं। तो लिखेंगे सारांश और कह रहा है कि इस अध्याय में आपने निम्नलिखित बिंदुओं पर बिंदुओं का अध्ययन किया है। पहला हम कह रहा है कि एक तल में एक वस्तु या एक बिंदु का स्थान निर्धारण करने के लिए दो लंबिक रेखाओं की आवश्यकता होती है, जिसमें एक क्षैतिज होती है और दूसरी ऊर्ध्वाधर होती है। सेकंड में कह रहा है कि तल को कार्तीय या निर्देशांक तल कहा जाता है और रेखाओं के निर्देशांक अक्ष कहा जाता है। थर्ड में कह रहा है कि क्षैतिज रेखा को एक्स अक्ष और ऊर्ध्वाधर रेखा को वाई अक्ष कहते हैं। एंड फोर्थ में कह रहा है कि निर्देशांक अक्ष तल को चार भागों में बांट देते हैं, जिन्हें चतुर्थांश कहते हैं। फिफ्थ में कह रहा है कि अक्षों के प्रतिच्छेद बिंदु को मूल मूल बिंदु कहा जाता है। एंड सिक्स में है कि वाई अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को उसका एक्स निर्देशांक या भुज कहते हैं, साथ ही एक्स अक्ष से बिंदु की दूरी को वाई निर्देशांक अथवा कोटि कहते हैं। मतलब एक्स अक्ष के निर्देशांक को भुज कहते हैं और वाई अक्ष के निर्देशांक को कोटि कहते हैं। ऑलरेडी हमने इस चीज़ का स्टडी कर चुका है। एंड सेवन्थ पॉइंट में कह रहा है कि यदि एक बिंदु भुज एक्स हो और कोटि वाई हो तो एक्स वाई को बिंदु के निर्देशांक कहा जाता है। एंड एट है, कह रहा है कि एक्स अक्ष पर एक बिंदु के निर्देशांक एक्स जीरो के रूप में होते हैं और वाई अक्ष के बिंदु के निर्देशांक जीरो वाई के रूप में होते हैं। तो बेसिकली यही सब कुछ चीज़ें पुटअप होने वाली थी। ऐसे पॉइंट नंबर नाइन में बात करते हैं, तो कह रहा है कि मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो जीरो होते हैं। जी हाँ, मूल बिंदु के निर्देशांक हमेशा क्या होते हैं, जीरो जीरो होते हैं। एक होता है एक्स अक्ष के लिए, दूसरा होता है वाई अक्ष के लिए। टेंथ में कह रहा कि एक बिंदु के निर्देशांक पहले चतुर्थांश में प्लस प्लस के रूप में, चतुर्थांश में माइनस प्लस एंड तीसरे चतुर्थांश में माइनस माइनस और चतुर्थ में प्लस माइनस के रूप में होते हैं, जहां प्लस एक धनात्मक वास्तविक संख्या है और माइनस एक ऋणात्मक वास्तविक संख्या को प्रकट करते हैं। एंड लास्ट आप पॉइंट की बात करते हैं, कह रहा कि यदि x not equal to है y के तो x comma y not equal to y, y comma x के, और यदि x इक्वल टू वाई है तो x comma y equal to होगा y कमा एक्स के। तो बस ये चैप्टर यहीं पे क्या होता है, ख़त्म होता है। और आई थिंक मैंने आपको इजीली स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ मैंने आपको बताने की कोशिश की है। पहले तो हमने स्टडी किया था कि इंट्रोडक्शन क्या होता है, फिर हमने स्टडी किया था 3.1 का, फिर हमने स्टडी किया था 3.2 का, और लास्ट में आज हम लोग स्टडी कर रहे हैं 3.3 का। तो बेसिकली इस चैप्टर से रिलेटेड इतने ही वीडियो थे और इतने ही एक्सरसाइज थे और इतने ही सवाल थे, मैंने सारे सवाल और सारी एक्सरसाइज को इजीली स्टेप बाय स्टेप आपको बता दिया। यदि आप वीडियो के अंत में आ गए हैं और अब तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो pcm knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो मिलता हूं आपसे चैप्टर नंबर फोर के साथ में। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो हमसे मिलते हैं। Thanks for watching, bye.